यह थोड़ी देव के बाद ओइल छोड़ देगा मसाला ना अच्छे से रोस्ट करना है जब रोस्ट अच्छे से हो जाएगा तो इसमें ऑटमेटिक लिए अच्छी खुश्बू आना शुरू हो जाएगी गाइज यह पूरा का पूरा पैकिट है पोटेटो का मैं इसमें से कुछ पोटेटो बहार निकालूंगी और इस पेन के अंदर डालके उनको बॉल करने के लिए रखूंगी हम यह फर्स टाइम यूज करने जा रहे प्लेन फ्लार पता नहीं कैसा बनेगा बट उमीद करते हैं अच्छा ही बनना चाहिए और यह मैंने लिया है यह प्लेन फ्लार ले लिया है एक उसके अंदर प्लेट के अंदर और यह घी यह घी से में इसमें मोन लगा के और इसका डो बना के रखूंगी यह मैंने इस फ्लार में घी मिक्स कर दिया है क्योंकि यह घी मिलाने से क्या है ना जो डो बनेगा मतलब जो आटा लगेगा वो काफी सॉफ्ट रहेगा और उससे इजी लियना आपके समोसे भी भी बन जाएंगे तो यह अब इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है और इनको बहुत जादा बोईल नहीं करना है कि लाइक मैसी हो जाए थोड़ा सा हलका सा टाइट रखना है यह देखिए मैं आपको दिखा सकती हूँ बहुत जादा भी बोईल नहीं है और अब मैं इनको इस पेन में डालके ठंडा करके उनको छिलके और फिर इसका मसाला बनाना रेडी करूंगे यह देखिए गाईस मेरा डो जो है पूरी तरीके से रेडी हो गया मैंने इसको थोड़ी देर के लिए रख दिया था और यह टाइट भी है इसको डिला नहीं रखना अभी यह ओके है समसा बनाने के लिए यह आलो मैंने छिलके रख दिया तो आपको बताती हूँ यह धनिय यह है काली मिर्च और यह आप देख रहे हैं जावेत्री और यह लोंग और यह है पत्तर का फूल और यह है कस्तुरी मेती और यह है तेज पत्ता कस्तुरी मेती और यह जो पत्तर का फूल और जावेत्री है यह जो मसाला है उसमें खुश्बू और टेस्ट बनाने के लिए मैं लोंग भी एड़ कर दी है और अब मैं अएड़ करने वाली हूं मेरी जो पेन अच्छा गरम हो चुका है यह धनिया मैं पत्ते इसको अच्छे से रोस्ट करेंगे यह मैंने एड करी है इसमें हरी मिर्ची इसको अच्छे सब्लिन देंगे अब मैं यह अध्रक इसमें एड कर रही हूं अध्रक के बाद यह जो है पत्तर का फूल यह पत्तर का फूल मैंने एड कर दिये जावेत्री एड कर दिये और पूरा का पूरा जो है सौंप यह इसके अंदर एड कर दिया है अब मसाले दो अच्छे से रोस्ट करेंगे थोड़ी दो तो तीन मिनट के लिए इस सबको अच्छे से पकने देंगे बहुत अच्छी खुश्बू आ रही है और जो हरी मिर्ची के स्टारा है ना इसमें थोड़ी सी पिंच भरके इसमें हल्दी एड करेंगे यह उप्शनल है अकर आपने लगता है तो आप इसमें में में यह हम ऊप्शनल हैक ay और उसके ऐसमें शोल्ट करना है और गाइज इसमें एक चीज़ और वह यह है कि आगर आप चाहो तो आप मटर आप यूज कर सकते हैं हम लोग। सिंपल आलो के साथ यह मसाला बनेंगे हम लोगों को थोड़ा कम पसंद है मतर वज़रा ओविसली पसंद है बट सिफ समोसे में हम लोग खाते नहीं यूज करते हैं बट आप लोग यूज कर सकते हो अगर आपको पसंद है तो मैंने ऑप्षिनल बता दिया मेरा जो मसाला है अ पूरी तरीकशे से मैश सेट मैंश करना है थोड़े से मोह में पीस आते ने आखे लगते हैं बिलकुल एसा नहीं एक दम से चुर्रा ही कर दिया हो पराटे बनाने जैसा तो ऐसा नहीं करना है यह सारे पोटेटोस एड हो गए हैं अब इनको अच्छे से मिक्स करती हूं अब यह मैं सारे पोटेटोस को इसमें एड कर दिया और अच्छे सब मैं सब को मिक्स कर रही हूं ताकि सब के अंदर अ तोड़ा सा छोटा ऐसा लग रहा है मुझे मसाला काफी जादा लग रहा है प्रेंज यह ना अथर उठी गया है सो रहा था तो मुझे इसको लेना पड़ा और अभी जो मसाले का काम चल रहा था समोसे का वो मेरे हजबन इसमें ने हैंड ओबर कर लिया है तो मेरा बाकी का दूरा काम वो कर रहे है तो वो भी आपको बताएंगे किस तरह से चाहलों किया है और मैंने ठावड़त कर दिया बस यह उपते से इसको पहले आप खाना के लाएंगे बाकी समोसे सब बाद रखेंगे तो चलते हैं क्या चल रहा है जड़ा किछिन में अब यह इसमें न कस्तूरी मैथी जो है हम एड कर रहे हैं ताकि इसमें खुश्बू बनी रहे टेस्ट बना रहे यह होगी यह कस्तूरी सब्सक्राइब करना है और यह हमारे विदेशी समोसे कैसे इंडियन्स विदेश में रहे बिना बीफ फ्राइब किये समोसे बनाते हैं इन समसो का नाम है विदेशी समोसे सब्सक्राइब करना है विदेश में रहे कि देशी समोसे राइट सही होला आपने आपको पानी घी और कुछ भी लगा के बेलने की जरुत नहीं है यह इसे हो जाएगा नाहीं आटा लगा लगा कि इसको बेलने की पड़ेगा इसलिए सबसे इंपोर्टेंट बात है वो है कि जो डो है वो अच्छे से गुथा जाए थोड़ा उपर नीचे हो जाए था आप वाइल का यूज कर सकते हैं या गी का इनना तो ऐसे ही इसको थोड़ा मोटा बनाने की कोशिस करना तो ज्यादे अच्छ बहुत पतला भी नह इसको दो लें यह कर लिया कट इसके बनेंगे दो समोसे इसको आपको थोड़ा बढ़ानी है थोड़ा थोड़ा बढ़ देगी पानी लगा दिया पानी लगाने के बाद थ्री फिंगर अंदर रखी अकोर्डिंग टू इस थी उसके बाद यहां पकड़ लेंगे उस कॉर्णर पकड़ लेंगे और चपका देंगे अच्छे से चिपकना बहुत जरूरी है नहीं तो आपका समोसा फट सकता है अगर आप करें तो और ओवन में रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है बाद वाकी फिर इसमें बस एक अच्छे से स्पून बरके डाल दो हां गाइस आम लोगों को ना मसाला थोड़ा जादा पसंद है कि समोसे में अच्छा-खासा मसाला होना ची इसलिए हम थोड़ा मसाला ज्यादा बरते हैं इसमें ठोड़ा चाहसा बराना यह वाला समुसा मेरा है इसमें ऊपर खाली रखेंगे थोड़ा सब्सक्राइब के लिए इतनी जगै खाली होने चाहिए अब देख लो यहां पर ऐसे लगा देंगे आप इसको साइट से दबा दो या बीस से ऐसे कर दो और इस तर करके सारे समोसे बना के रेड्य कर लेते हैं कि सारे के सारे समोसे ट्रेय के अंदर हमने जमा दिये हैं अब इन पे क्या करेंगे ना थोड़ा-थोडा सा बस इसे ना ओइल लगा देंगे इसे ब्रस से हलका से इन पर में सब पर ओइलिंग करूंगी क्योंकि हम इनको डीफ राइनी कर रहे हैं वो जैसे अपने इंडिया में करते हैं ना शौप पर घर भी तेल में निकालते हैं इनको अच्छे से पर वह काफी जादा ओइली हो जाता है पर आप देखना यह उनसे भी बैटर बनने वाले कि अपर आपको बहुत जादा ओईल नहीं लगेगा ओविल की बर्बादी भी नहीं होई या आप का तेल वी बच जाएगा इनफेक्ट ऐसे लकाते होलो है लगे लुटे रहलो कि आपे सांप यहा जो सेट कर दिया है और इसका जो टेंपरेचर है वो हम सेट करेंगे अभी 170 अब आप अच्छे से ध्यान रखना अगर आप ट्राइ करते हो ओवन में तो 170 यह होना चाहिए और यह पूरा तरके सब फेन पे रखना है और यहां से हम करेंगे अब पोके का बटन दबाएंगे तो यह मैंने भी ओवन ओपन कर लिया है और यह जो ट्रे हैं इस ट्रे को और अब मैं आउनी 10 मिनिस बाद गाइस यह देखिए मैंने समों से बाहर निकाले हैं और मैंने इनको फ्लिप कर दिया पलट दिया है और मैं इनके दूसरी साइड भी जो है ओई लगा रही हूं बीच बीच में इनको चेक करना पड़ता ना अभी यह सिके निया है बट आप देखना आपको लग रहा होगा ना रही है तो अभी वाइट ही दिख रहे हैं यह कैसे बने यह बैट इसा कुछ नहीं है गाइस अभी देखना आपको पता भी नहीं चलेगा और इनका कलर भी ना चे यह देखिए हमारे फाइनली जो है समोसे बनके रेडी हो गए है अब पेट में दोड़ने बहुत चुए तो रहा नहीं जा रहा है मैं एक-एक समोसे को यहाँ पर सर्व कर लेती हूँ और यह इतनी एजी और क्विक रेसीपी है ना इसमें ना बहुत ही समोसे बने हाँ बना के जरूर ट्राइब करें घर पे अगर कोई गेस्ट आते हैं या इजी ली कभी आपका मन करता है खाने का तो आप बना सकते हैं 30 मिनट्स में रेडी या लिट्रेली समोसे इतने यम्मी और इतने चट पटे और स्पाइसी है ना दूआ निकल गया मेरे तो कान में ते गाइस यह समोसे इतने स्पाइसी और धूवेदार है ना यगर आप खाओगे तो कान में से दूआ निकल जाएगा बहुत ही टेस्टी है ऐसे समोसे अगर आप एक बर घर बे मना के खाओगे तो लिटरली आप मार्केट के समोसे खाने भूल जाओगे और यहां पे ना लोग बहार उसे पैकेट ल गया आई लाव इस टेस्टी हो बनाजे जरूर ट्राइग करना और हां मेरे चैनल को सुस्क्राइब करना मत भूलना वीडियो को लाइक करना शेयर करना और इंजोई करना मिलते है इसी के साथ नेक्स्ट वीडियो में बाई बाई